Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 9 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी की भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। कोई भी अगर आपको दिक्कत हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। The Dead Sea is located in which continent? पूछना है कि मृत सागर किस महाद्वीप में स्थित है। ऑप्शंस आपके सामने हैं एशिया, अफ्रीका, यूरोप या फिर नॉर्थ अमेरिका। तो प्रीवियस ईयर में कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसका आंसर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में दे दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। डेड सी और डेथ वैली ये दोनों अलग-अलग हैं, तो कई बार कंफ्यूजन इसमें हो जाता है। यहाँ पर पूछा जा रहा है Dead Sea. Who has been appointed chairperson of the twenty second Law Commission of India? Bharat के 22वें विधि आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, ऋतुराज अवस्थी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने twenty second Law Commission of India को कॉन्स्टिट्यूट किया है और former Karnataka high court chief justice Rituraj Awasthi को इसका चेयरपर्सन बनाया गया है। साथ ही 5 और मेंबर भी इसमें इंक्लूड किए गए हैं। ये 5 मेंबर इस प्रकार हैं, इनके नाम: केरल हाई कोर्ट के जज justice K T Sankaran, professor Anand Paliwal, professor D P Verma, professor Raka Arya और एम करुणानिधि। तो इनको मेंबर अपॉइंट किया गया है इस ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन का। आपको बता दें, इस लॉ कमीशन को 24 फरवरी 2020 को नोटिफाई किया गया था और नोटिफाई करने के 2 साल बाद अब इसकी नियुक्ति की गई है। लॉ कमीशन 3 साल के लिए कॉन्स्टिट्यूट की जाती है, ये फैक्ट भी आपको जानना चाहिए। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 31 अगस्त 2018 से ही जो लॉ कमीशन है ये वैकेंट थी, क्योंकि जो हमारी ट्वेंटी फर्स्ट, अ, कमीशन रही, लॉ कमीशन रही, इसकी जो चेयरपर्सन रहे जस्टिस बी एस चौहान, इनका रिटायरमेंट हो गया था। उसके बाद से ये वैकेंट रही, लॉ कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट नहीं किया गया था। महत्वपूर्ण फैक्ट आपको ये जानना चाहिए, इंडिपेंडेंट इंडिया में पहली जो लॉ कमीशन रही वो कॉन्स्टिट्यूट की गई थी 1955 में और फर्स्ट चेयरमैन थे मिस्टर एम सी सीतलवाड़। तो ये भी एक महत्वपूर्ण फैक्ट है, एग्जाम में पूछा जाता है कि फर्स्ट, अ, जो हमारी लॉ कमीशन रही इंडिपेंडेंट इंडिया की, इसके चेयरमैन कौन थे।
आपको जानना चाहिए लॉ कमीशन ना तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ना ही स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑर्डर द्वारा इस्टेब्लिश किया जाता है। इसका मेजर फंक्शन रहता है कि ये लीगल रिफॉर्म्स पर कार्य करता है। Who is the new chairman of the National Monument Authority? राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, किशोर कुमार बासा। तो प्रोफेसर किशोर कुमार बासा, इन्हें नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी का चेयरमैन अपॉइंट किया गया है। आपको बता दें महाराज श्री रामचंद्र भंजदेव यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं, साथ ही Indian National Confederation and Academy of Anthropologist के भी चेयरमैन हैं। आपको जानना चाहिए नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी NMA ये Ministry of Culture Government of India के तहत आती है और इसको the Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains AMASR Act 2010 के तहत इसको सेटअप किया गया था 2010 में। Which of the following is India's India's best employer according to Forbes World Best Employers Rankings 2022? Forbes की विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग 2022 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे अच्छा नियोक्ता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो यहाँ पर फोर्ब्स की वर्ल्ड्स बेस्ट एम्प्लॉयर्स रैंकिंग 2022 रिलीज की गई है। इसमें बताया कि रिलायंस इंडस्ट्रीज, जिसमें 2,30,000 एम्प्लॉयज़ हैं, ये इंडिया की बेस्ट एम्प्लॉयर है और वर्ल्ड की 20वीं बेस्ट फर्म है जिसके साथ कार्य किया जा सकता है। आपको बता दें इस ग्लोबल रैंकिंग को टॉप किया है South Korean company Samsung Electronics ने, उसके बाद Microsoft, IBM, Alphabet and Apple आते हैं। कोई भी कंपनी रिलायंस को छोड़कर टॉप टेन में, टॉप हंड्रेड में शामिल नहीं है। एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर आपको जानना चाहिए रिलायंस इंडस्ट्रीज से ही संबंधित है कि ये 500 मिलियन यूरोज यानी कि 4060 करोड़ रुपए के आसपास में जर्मन रिटेलर मेट्रो एजी का जो कैश एंड कैरी बिजनेस है इंडिया में, इसको एक्वायर करेगा। कैश एंड कैरी बिजनेस होता है जो होलसेल, जो मार जो होलसेल मार्केट आप देखते हैं, या फिर आप इस तरह के देखते हैं ना, जैसे विशाल मेगा मार्ट हो गया, सुविधा स्टोर हो गया, जहाँ पर आप जाते हैं, पे करते हैं और सामान ले आते हैं, है ना, बल्क में ला सकते हैं और जनरली लो प्राइस पर आपको मिलता है, जो इस तरह के मार्ट होते हैं, तो इसको कहते हैं कैश एंड कैरी बिजनेस। तो इसको एक्वायर करेगा Reliance Industries. Vijay Srirangam has been appointed as part-time non-official director as well as non-executive chairman of which bank for 3 years? Vijay Srirangam को 3 साल के लिए किस बैंक के अंशकालिक गैर सरकारी निदेशक के साथ साथ गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option A Canara bank है।
तो देखिए यहाँ पर चार पब्लिक सेक्टर बैंक्स के बोर्ड्स में नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं। ये चार पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं Canara bank, Punjab national bank, union bank of India और पंजाब एंड सिंध बैंक। तो appointment committee of the cabinet इनको अप्रूव करेगी, कर दिया है। अच्छा, साथ ही अब देखें कौन किस बैंक के अपॉइंट किए गए हैं। विजय श्रीरंगम, इनको part time non official director as well as non executive chairman of Canara bank appoint किया गया तीन साल के लिए। के जी अनंत कृष्णन, इनको part time non official director और non executive chairman of PNB appoint किया गया तीन साल के लिए। सेम श्रीनिवासन वरदराजन, इनको यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में नियुक्त किया गया है तीन साल के लिए, same non official director as well as non executive chairman. Charan Singh, इनको पंजाब एंड सिंध बैंक में अपॉइंट किया गया है दो साल के लिए, non official director as well as non executive chairman. World travel mart 2022 held in which city? World travel mart 2022 किस शहर में आयोजित हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा लंदन। तो देखिए ministry of tourism government of India, इन्होंने वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट WTM 2022 जो कि लंदन यूनाइटेड किंगडम में हुआ है सात से 9 नवंबर के बीच, इसमें पार्टिसिपेट किया है। इसका थीम रहा the future of travel starts now. आपको बता दें 2019 तक की अगर हम बात करें तो भारत की जीडीपी में जो ट्रैवल एंड टूरिज्म का सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है ये 5.9% ऑफ our economy है। तो इस तरह के फैक्ट्स भी पूछ लिए जाते हैं किसी सेक्टर से संबंधित कि हमारी इकोनॉमी में कितना कंट्रीब्यूट करता है, तो ये फैक्ट आप याद रखेंगे। Which country is hosting the Middle East Green Initiative Summit 2022? कौन सा देश Middle East Green Initiative Summit 2022 की मेजबानी कर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है इजिप्ट। देखिए एक तो ये क्वेश्चन और एक जो हमने इससे पहले का पूछा है वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट, वो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। देखिए Middle East Green Initiative Summit ये इजिप्ट में जो COP 27 चल रही है शर्म एल शेख में इजिप्ट में, तो इसी के साथ साथ इस समिट को भी ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। तो इस तरह से इसका सही आंसर क्या है? इजिप्ट। तो ये तीन समिट हो गई, एक तो वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट, और एक, एक हो गई ये Middle East Green Initiative Summit और एक ये COP 27। ये तीनों ही महत्वपूर्ण है, आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो देखिए आपको बता दें जो ये समिट है ना Middle East Green Initiative Summit, ये दूसरी बार आयोजित की जा रही है। इससे पहले 25 अक्टूबर 2021 को रियाद में मोहम्मद बिन सलमान जो कि crown prince and prime minister हैं, तो इन्होंने इसको इनोग्रेट किया था। मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव का मकसद है जो कार्बन एमिशन है उसको 60% से ज़्यादा तक रिड्यूस करना। अच्छा, यहाँ पर आप एक ही शब्द देख रहे हैं, इन टेंडम।
ये बहुत प्यारा शब्द है, कई बार अगर आप न्यूज़पेपर देखेंगे तो पॉलिटिकल न्यूज़ में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, और जो आपके जो इंग्लिश में जो पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस आते हैं उनमें भी देखने के लिए मिल जाता है। पूछ लेते हैं कि इसका मतलब क्या होगा या सिनोनिम इसका पूछ लेते हैं। तो देखिए, जैसे मैं आपको पहले ही बता दूं, यहाँ पर आप हेडलाइन देखिएगा, T R S B J P work in tandem says Rahul Gandhi, AAP working in tandem with BJP in Gujarat Congress. अब आप समझ गए होंगे इसका मतलब क्या है। ये दोनों हेडलाइन, इसका मतलब होता है एक साथ मिलकर, एक दूसरे के साथ मिलकर, या फिर अगर दो इवेंट एक जगह हो रहे हैं तो उनको कह सकते हैं एक इवेंट के साथ साथ दूसरा इवेंट भी उसी जगह पर हो रहा है। इन टेंडम यानी कि उसी के साथ, ठीक है। तो जैसे ऊपर आप देख रहे हैं जो ये वाली सबमिट है मिडिल ईस्ट इनिशिएटिव, तो in tandem with C O P twenty seven, ठीक है। तो सी ओ पी ट्वेंटी सेवन के साथ साथ ही ये मिडिल ईस्ट समिट भी हुई है। अब यहाँ पर कह रहे हैं राहुल गांधी की T R S and B J P जो है in tandem, work in tandem, यानी कि एक साथ कार्य करी है, यानी कि नहीं गठजोड़ है इनके बीच में। In terms of the cheapest manufacturing cost, what is India's rank in the overall best countries ranking? सबसे सस्ती विनिर्माण लागत के मामले में समग्र सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में भारत का स्थान क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है थर्टी फर्स्ट। तो देखिए यहाँ पर चीपेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट की अगर हम बात करें तो भारत चाइना और वियतनाम से आगे है, ऐसा एक रिपोर्ट ने कहा है। ये report US News and World Report है और 85 नेशंस की अगर हम बात करें उनमें भारत की रैंक थर्टी फर्स्ट है यदि हम ओवरऑल कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर 85 कंट्रीज़ को अक्रॉस 73 एट्रीब्यूट्स में इवेल्युएट किया गया है और फर्दर उनको 10 सब कैटेगरीज में डाला गया है। यहाँ पर अगर हम ओपन फॉर बिजनेस कैटेगरी की बात करें तो इसमें भारत थर्टी सेवन्थ पोजीशन पर है। ओवरऑल यदि हम रैंकिंग देखें तो स्विट्ज़रलैंड सबसे टॉप पर है, उसके बाद जर्मनी है, फिर कनाडा है, फिर यूएस है, फिर स्वीडन है, यानी कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा चीपेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है। According to 2020 Global Gender Wealth Equity Report, on average, women are expected to reach retirement with just what percent of the wealth that are accumulated by men? 2022 Global Gender Wealth Equity Report के अनुसार पुरुषों द्वारा जमा की गई संपत्ति के केवल चौहत्तर प्रतिशत के साथ महिलाएं सेवानिवृत्ति तक पहुंच जाती हैं। तो सही आंसर ऑप्शन डी है। देखिए यहाँ पर ये बता रहे हैं, ये रिपोर्ट है 2022 W T W Global Gender Wealth Equity Report, जो कि advisory broking and solutions company W T W द्वारा लाई गई है। इसमें बताया गया है कि जो महिलाएं हैं वो औसतन केवल 74 परसेंट ही कमा पाती हैं जितना मैन कमा पाते हैं उसका, कब, अपने रिटायरमेंट तक। तो ये इसमें बात बताई गई है। आपको बता दें यहाँ पर कहा है कि जो एशिया पैसिफिक है ये one of the lower global wealth gaps on average for gender wealth equity है, यानी कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा अगर हम जेंडर वेल्थ इक्विटी की बात करें तो एशिया पैसिफिक में जो है काफ़ी आपको ये गैप देखने के लिए मिलेगा महिलाओं और पुरुषों की जो वेल्थ है उसमें।
और एशिया पैसिफिक रीजन में आपको बता दें जो वुमेन है ये केवल थ्री क्वार्टर्स यानी कि 76 परसेंट ऑफ मेंस वेल्थ ही एक्यूमुलेट कर पाती हैं। और एशिया पैसिफिक रीजन में सबसे ज़्यादा जो जेंडर वेल्थ गैप है ये इंडिया में 64 परसेंट। साथ ही उन्होंने बताया कि कहीं कहीं पर ग्लोबल एवरेज से ज़्यादा भी है। सिक्स मार्केट ऐसे हैं जहाँ पर ग्लोबल एवरेज से ज़्यादा है, जैसे चाइना है 78 परसेंट है, जापान है 82 परसेंट है, फिलीपींस है सिक्सटीन सेवेंटी नाइन परसेंट है, सिंगापुर है 79 परसेंट है। What is the theme for International Day of Radiology 2022? अंतर्राष्ट्रीय रेडियोलॉजी दिवस 2022 का विषय क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, radiographers at the forefront of patient safety. तो देखिए इंटरनेशनल डे ऑफ रेडियोलॉजी ये 8 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और 8 नवंबर अठारह सौ पिचासी अठारह सौ पचानवे को एक्सरेज डिस्कवर्ड की गई थी विल्हेम कॉनरेड रोंगटन रोंगचेन द्वारा एक्सरेज को डिस्कवर किया था। बाय चांस इन्होंने डिस्कवर किया था जब ये कैथोड रेज को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे। आपको बता दें ये जो डे है इंटरनेशनल डे ऑफ रेडियोलॉजी, इसको सबसे पहले साल 2012 में इंट्रोड्यूस किया गया था। ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है European Society of Radiology, Radiological Society of North America and American College of Radiology के बीच में। तो अगर हम थीम करें की बात करें तो थीम इसका radiographers at the forefront of patient safety है। साथ ही एक थीम और इसका चल चला ये मैंने देखा, radiologist and radiographers supporting patients. तो जो यूरोपियन सोसाइटी ऑफ रेडियोलॉजी है ना, इनकी साइट पर तो आपको ये दूसरे वाला थीम देखने के लिए मिलेगा, radiologist and radiographers supporting patients. और जो पहला थीम है radiographers at the forefront of patient safety, तो ज़्यादातर जो न्यूज़पेपर है उन्होंने यही वाला थीम दिया हुआ है। Union Minister for Science and Technology Doctor Jitendra Singh inaugurated the Centre for Metabolic and Endocrine Disorders at which university? केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस विश्वविद्यालय में चयापचय और अंतःस्रावी विकार केंद्र का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है सिम्बायोसिस यूनिवर्सिटी पुणे। तो देखिए Union Ministry for Science and Technology Doctor Jitendra Singh, इन्होंने Centre for Metabolic and Endocrine Disorders को इनोग्रेट किया है Symbiosis University Hospital and Research Centre Pune Maharashtra में। Army Commanders Conference is being organised in which city? पूछ रहे हैं कि सेना कमांडरों का सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? सही आंसर ऑप्शन सी न्यू दिल्ली है। तो देखिए आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस एक अपेक्स लेवल बायएनुअल इवेंट रहता है जिसमें कि जो इंडियन आर्मी है वो कई तरह की महत्वपूर्ण पॉलिसी डिसीजंस लेती है। तो ये जो अब दूसरा आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है 2022 में हो रहा है 7 से 11 नवंबर के बीच में न्यू दिल्ली में। और हाल ही में हमने ये भी देखा था कि second edition of Naval Commanders Conference of 2022 ये 31 अक्टूबर से 3 नवंबर तक न्यू दिल्ली में हुआ है।
The President of India Draupadi Murmu, Shrimati Draupadi Murmu presented the National Florence Nightingale Awards for the year 2021. In which year were these awards instituted? Bharat की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार प्रदान किए। इन पुरस्कारों की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑप्शंस आपके सामने। सही आंसर ऑप्शन बी है 1973। तो देखिए president of India Shrimati Draupadi Murmu, इन्होंने National Florence Nightingale Awards for the year 2021 दिए हैं। कितने लोगों को? 51 नर्सिंग प्रोफेशनल्स को राष्ट्रपति भवन में। आपको बता दें जो ये अवार्ड है इसकी स्थापना 1973 में की गई थी Ministry of Health and Family Welfare Government of India के द्वारा। Who will be conferred Uttarakhand Gaurav Samman 2022? Uttarakhand Gaurav Samman 2022 किसे प्रदान किया जाएगा? अजीत डोभाल, प्रसून जोशी, जनरल बिपिन रावत। सही आंसर ऑप्शन डी है ऑल ऑफ the above. तो देखिए यहाँ पर उत्तराखंड गवर्नमेंट द्वारा उत्तराखंड गौरव सम्मान दिया जाएगा और 2021 में इसकी शुरुआत हुई थी। दो highest state level civilian awards यहाँ पर, एक तो उत्तराखंड गौरव सम्मान है, एक है उत्तराखंड रत्न। तो उत्तराखंड जो गौरव सम्मान है ये national security adviser Ajit Doval, lyricist Prasoon Joshi इनको दिया जाएगा। साथ ही मरणोपरांत दिया जाएगा कि उनको जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ रहे जनरल बिपिन रावत और गिरीश चंद्र तिवारी और वीरेंद्र डंगवाल को। Which chat bot has been launched by the UIDAI? UIDAI द्वारा कौन सा चैट बॉक्स लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है आधार मित्र। तो देखिए Union Identification Authority of India यानी कि UIDAI द्वारा एक आधार मित्र नाम का चैटबॉट लॉन्च किया गया है फॉर बेटर रेजिडेंट एक्सपीरियंस। तो ये चैटबॉट जो है, जो इस तरह के फीचर्स हैं जिसमें आप Aadhaar enrolment, update status, tracking of Aadhaar PVC card status, information on enrolment centre location, इन सभी को आप और इन्हेंस रूप में देख सकते हैं, यानी इनको इन्हेंस कर दिया गया है, इस सर्विस को और अच्छा बना दिया गया है। तो इस तरह से सही आंसर क्या है? Option A Aadhaar Mitra. Which state has become the first state to introduce uniform gold price based on bank rate? कौन सा राज्य बैंक दर के आधार पर एक समान सोने की कीमत पेश करने वाला पहला राज्य बन गया है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए केरल है। तो देखिए केरल पहला राज्य बन गया है भारत में जिसने यूनिफॉर्म गोल्ड प्राइस लॉन्च किया है जो कि बैंक रेट पर बेस्ड है। तो ये डिसीजन लिया गया है कि ये यूनिफॉर्म प्राइस पर इंट्रोड्यूस करेंगे 916 प्योरिटी 22 कैरेट गोल्ड। और ये फैसला कहाँ पर लिया गया है? मालाबार गोल्ड एंड डायमंड्स के ऑफिशियल्स और All Kerala Gold and Silver Merchants Association के बीच में।
विच कंपनी, केरल में जो है ना गोल्ड बहुत चलता है, वहाँ पर जैसे शादी होगी ना तो गोल्ड का तो आ, मतलब बहुत ज़्यादा आदान प्रदान होता है। आप देखेंगे भी जो गोल्ड लोन वगैरह है, ये गोल्ड लोन केरल में बहुत चलता है। तो मैं एक बार गया था केरल, तब मैंने देखा वहाँ पर गोल्ड लोन की कई सारे कई सारे जो है एजेंसी खुली हुई है। तो आपको देखने से ही पता चल जाएगा कि यहाँ पर गोल्ड बहुत चलता है। Which company has launched a platform that displays flood forecast namely Flood Hub? किस कंपनी ने बाढ़ पूर्वानुमान प्रदर्शित करने वाला एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम फ्लड हब है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है गूगल। देखिए गूगल ने एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जो कि फ्लड फोरकास्ट बताएगा, यानी कि फ्लड के बारे में बताएगा, भविष्यवाणी करेगा। इसका नाम है फ्लड हब। तो ये प्लेटफॉर्म आपको बताएगा एरिया और टाइम जिसमें फ्लड आने की संभावना है, ताकि लोग जो है अलर्ट हो सकें। The Cochin Shipyard Limited will collaborate with which IIT to support startups in the maritime sector? Cochin Shipyard Limited समुद्री क्षेत्र में स्टार्टअप का समर्थन करने के लिए किस आईआईटी के साथ सहयोग करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है आईआईटी मद्रास। देखिए कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड आईआईटी मद्रास के साथ कोलैबोरेट करेगा और जिसके तहत ये मैरीटाइम सेक्टर में स्टार्टअप्स को सपोर्ट करेंगे। तो इस प्रोग्राम के तहत जो भी टैलेंटेड एंटरप्रेन्योर्स हैं वो यदि कुछ प्रोडक्ट या सर्विसेज बनाना चाहते हैं मैरीटाइम सेक्टर से संबंधित, तो उनको फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड कराएगा कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड का एक स्टार्टअप इंगेजमेंट प्रोग्राम है जिसका नाम है यू एस एच यू एस। तो इसी के तहत ये इनिशिएटिव लिया गया है। Who has been named Men's Player of the Month for October 2022 by the International Cricket Council? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा अक्टूबर 2022 के लिए men's player of the month के रूप में किसे नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही answer option A Virat Kohli है। तो देखिए इंडियन क्रिकेटर विराट कोहली इनको men's player of the month for October 2022 नामित किया गया है आईसीसी के द्वारा। और इसी में अगर हम विमेन कैटेगरी में देखें तो ICC women's player of the month बनी है पाकिस्तानी cricketer Nida Dar. Which country's Anthony Sinisuka Ginting won the Hylo Open 2022? किस देश के एंथोनी सिनिसुका गिटिंग ने हाइलो ओपन 2022 जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है इंडोनेशिया। तो बात यहाँ बैडमिंटन की हो रही है। तो देखिए इंडोनेशिया के स्टार शटलर हैं एंथोनी सिनिसुका गिंटिंग, इन्होंने हाइलो ओपन 2022 जीत लिया है, बैडमिंटन संबंधित है। इन्होंने चाइनीज ताइपे के चौ तीन शेन को हराया है। कहाँ पर हुआ ये? जर्मनी में हुआ है टूर्नामेंट। और विमेंस कैटेगरी की अगर हम बात करें तो हान युए, इन्होंने हराया है जांग यी मैन को।
The Supreme Court upheld the Employees Pension Amendment Scheme 2014 and removed cap of what amount on maximum pensionable salary. Supreme Court ने कर्मचारी पेंशन संशोधन योजना 2014 को बरकरार रखा और अधिकतम पेंशन योग्य वेतन पर कितनी राशि की सीमा को हटा दिया। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है पंद्रह हजार रुपये। जानेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण फैसला सुनाया है यहाँ पर। जो साल 2014 की कर्मचारी पेंशन संशोधन योजना है उसकी वैधता को तो सुप्रीम कोर्ट ने बरकरार रखा है, लेकिन अदालत ने जो पेंशन कोष में शामिल होने के लिए पंद्रह हजार रुपये की मासिक वेतन की जो सीमा है उसको रद्द कर दिया है। तो इस फैसले से जो हजारों कर्मचारी हैं उनको लाभ होगा। आपको बता दें, जो ये संशोधन हुआ था ना 2014 में, इससे पहले पैंसठ सौ रुपये की सीमा थी इसके लिए। फिर जो साल 2014 के संशोधन ने अधिकतम पेंशन योग्य वेतन की सीमा पंद्रह हजार रुपये प्रति महीने तय कर दी थी। तो इसी को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये जो मास पंद्रह हज़ार रुपये की मासिक वेतन की सीमा है इसको रद्द कर दिया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जिन कर्मचारियों ने पेंशन योजना में शामिल होने के विकल्प का इस्तेमाल नहीं किया है उन्हें चार महीने के भीतर ऐसा करना होगा। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट ने एक और फैसला यहाँ पर दिया है, उसको भी साथ साथ देख लेते हैं हम। देखिए, तो यहाँ पर जो गरीब सवर्णों के आरक्षण को सुप्रीम कोर्ट ने कायम रखा है। सुप्रीम कोर्ट की जो पांच सदस्यीय संविधान पीठ है उन्होंने बहुमत के आधार पर यानी कि मेजोरिटी बेसिस पर आर्थिक रूप से कमजोर यानी कि ईडब्ल्यूएस लोगों को नौकरी और शिक्षा में 10% आरक्षण देने के सरकार के फैसले पर मोहर लगा दी है। तो यहाँ पर justice Dinesh Maheshwari, justice Bela M Trivedi और जस्टिस जे बी पारदीवाला, इन्होंने तो आरक्षण के पक्ष में फैसला सुनाया। वहीं जो मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित हैं और जस्टिस एस रविंद्र भट्ट, इन्होंने आरक्षण से अपनी असहमति जताते हुए इसे असंवैधानिक ठहराया है। बाकी आपको बता दें, तमिलनाडु ने इस ईडब्ल्यूएस कोटा को अपोज किया था और कहा था कि क्लासिफिकेशन का बेसिस जो है Economic क्राइटेरिया नहीं हो सकता है, और यदि सुप्रीम कोर्ट इसको अपहेल्ड करता है यानी कि इसको बनाए रखता है इस रिजर्वेशन को, तो उसे इंदिरा साहनी जजमेंट जो है उसको रिविजिट करना चाहिए, उसका रिव्यू करना चाहिए। बाकी इसके बारे में आपको यहाँ पर डिटेल दे रहा हूँ क्योंकि ये फिर से मुद्दा आया है निकल के, तो हो सकता है आपके एग्जाम में पूछा जा सके। तो ये जो वन हंड्रेड थर्ड जो अमेंडमेंट हुआ था इसने आर्टिकल फिफ्टीन सिक्स एंड सिक्सटीन सिक्स को कॉन्स्टिट्यूशन में इंसर्ट किया था और आठ जनवरी 2019 को लोकसभा में पास हुआ, नौ जनवरी 2019 को राज्यसभा में पास हुआ और प्रेसिडेंट की जो एसेंट है, जो मंजूरी है, वो बारह जनवरी 2019 में मिली। बाकी इसका क्राइटेरिया आप जानते हैं कि एनुअल फैमिली इनकम आठ लाख से कम होनी चाहिए और इसी के साथ साथ एक कंडीशन और जुड़ी हुई है कि ऐसी फैमिली इस कोटे को क्लेम नहीं कर सकती जिनके पास पाँच एकड़ से ज़्यादा की एग्रीकल्चर लैंड है या फिर one thousand square feet of residential land है।
चलिए प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। India's first Mahila Mohalla Clinic opened in Delhi. Infant Protection Day is observed on which day? November 7. National Cancer Awareness Day is observed on which day? November 7. An indigenous technology from which IIT can now produce new generation super abrasive tools? IIT Madras. International Day for Preventing the Exploitation of the Environment in War and Armed Conflict is observed on which day? Answer is 6th November. Which agency has topped Grievance Redressal Index published by Department of Administrative Reforms and Public Grievances for the month of October 2022, third time, third month in a row? Answer is UIDAI. Which round of India Republic of Korea Comprehensive Economic Partnership Agreement held in Seoul? Answer is 9th. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के Assignment Questions देखेंगे। Merlin Award is presented to, तो किनको दिया जाता है मर्लिन अवार्ड, ये आपको बताना है। What is the theme of Indian Pavilion at COP27 Egypt? Precision Air is the largest private airline in which country? ये हाल ही में न्यूज़ में रहा, इसलिए आपको पूछा गया है question. National Level Horticulture Value Chain Function held in which city? In which assembly by election in Maharashtra did Nota bag the second spot? Urban Mobility India Conference and Expo 2022 inaugurated in which city? The first elections to the Lok Sabha after independence were held between 25 October and 21 February. तो इसमें आपको साल बताने हैं। Sharm el Sheikh in Egypt is hosting the COP27 climate summit. Which city hosted the COP26 summit last year? तो इन आठ क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कोशिश कीजिएगा। एक क्वेश्चन भी यदि आपको आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही Current Affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.